हेलो एवरीवन, कैसे हैं? मैं बहुत अच्छी हूँ, आप सभी का स्वागत करती हूँ Babita Neeraj Vlog में। तो फिर आ गई हूँ गाइस एक स्माइल के साथ आप सभी के साथ। तो फ्रेंड आज आप सभी के लिए कुछ ऐसी अच्छी अच्छी टिप्स लेके आई हूँ ना, आपने सोचा होगा ना देखा होगा। तो चलिए फ्रेंड देख लेते हैं हम देर न करते हुए कि आज मैं कौन कौन सी टिप्स लेके आई हूँ। तो सबसे पहली टिप्स है फ्रेंड मेरी पॉपकॉर्न को लेके। देखिए ना, हमारे घर में ना बच्चे पॉपकॉर्न वगैरह चीज़ ज़्यादा पसंद करते हैं, तो आपको क्या करना है, किस तरीके से बनाना है वो मैं आज आप सभी को बताने वाली हूँ। तो चलिए देखिए, ये जो पैकेट है मैं आपको दिखा देती हूँ इस तरीके से, ये वाला। तो मेरे पास ये वाला पैकेट है, आपके पास जो भी पैकेट है ना आप वो वाला ले ले लीजिए। देखिए ना, वैसे तो क्या होता है कि इसमें सारी चीज़ें आती हैं पॉपकॉर्न में ही, मतलब कुछ भी डालने की अलग से ज़रूरत नहीं पड़ती है। और बाई चांस आपके पास अगर ऐसा आ जाए कि उसमें कुछ भी नहीं तो आप उसको किस तरीके से बना सकते हो। तो आप देख सकते हो फ्रेंड, एक भी पॉपकॉर्न ऐसा नहीं है जो नहीं खिला हो, एकदम सारे के सारे पॉपकॉर्न खिले खिले बने हैं। तो आप इस तरीके से अपने घर में पॉपकॉर्न बना सकते हो। तो चलिए हाँ मैं वो बताती हूँ कि जैसे कई बार आपके साथ ऐसा कि मतलब खुले वाले जो आप बनाना चाहो तो आपको क्या करना है, घी और नमक और थोड़ा सा ना बटर मिक्स कर दीजिए और उसमें ना जो आपकी मक्का है वो डाल दीजिए और उससे ना आपके पॉपकॉर्न एकदम खिले खिले बनेंगे, जैसे कि आप मेरे देख सकते हो। तो चलिए फ्रेंड अगली टिप्स है मेरी मिक्सी को लेके। देखिए ना, हम जब भी मिक्सी को रखते हैं ना, और आज से ना आपको कोई भी टेंशन नहीं होगी इस मिक्सी को लेके। कई बार ना इतनी परेशानी होती है इसको लेके कि मतलब इसकी जो वायर होती है ना वो चारों तरफ लटक जाती है इधर से उधर वो, और उसे ना टूटने का डर भी रहता है, और कहीं ऊपर रख दो तो उसका ऐसा भी डर लगता है कि कभी हमारे ऊपर ना गिर जाए। तो आज से इसको कोई भी दिक्कत नहीं है, आपको चार से पाँच ये जो रबड़ बैंड होती है ये ले लेनी है। तो आप दो एक में भी काम चला सकते हो, कोई ज़रूरी नहीं कि इतनी होंगी तभी हम इनको आ, मतलब तभी होगा हमारा काम, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप एक के साथ, दो के साथ, तीन के साथ, चार के साथ अपना काम कर सकते हैं और मेरी टिप्स आप फॉलो कर सकती हैं। जो टिप्स मैं फॉलो करती हूँ वही आप सभी के साथ शेयर करती हूँ। तो चलिए फ्रेंड देख लेते हैं, ये जो हमारी वायर होती है ना फ्रेंड, ये चारों तरफ ना मतलब ऐसे मतलब फ्री रहती है इधर से उधर। तो आज से ना ये बिल्कुल भी आपको परेशान नहीं करेगी। तो आपको क्या करना है, पहले ना इसको बिल्कुल सीधा कर लेना है कि मतलब ऐसे ना हो कि मुड़ा मुड़ा सा और ये बाद में ख़राब हो जाए। तो आपको इस तरीके से इकट्ठा करना है चारों तरफ से, ये देखिए। तो फ्रेंड मैं इसको इकट्ठा कर लूँगी और इकट्ठा करने के बाद जो मैंने रबड़ बैंड ली थी ना वो इसमें हम लगा देंगे। और ऐसा करने से आप देखेंगे जो इसकी वायर है ना वो बिल्कुल भी इधर से उधर नहीं रहेगी। और नहीं तो आप एक बिलियन छोड़िए और ऊपर से जो हमारा जार है ना उसमें भी आप इसको डाल के छोड़ दीजिए, तो बिल्कुल भी आपको ये कोई भी परेशानी नहीं होने वाली है। तो फ्रेंड आप मेरी ये वाली टिप्स फॉलो कर सकते हैं। और अभी चल रहे हैं हम अगली टिप्स की तरफ। अगली टिप्स भी फ्रेंड बहुत ज़्यादा काम की है। तो अगली टिप्स है फ्रेंड मेरी खीरों को लेके। जब भी देखिए ना हम खीरा काटते हैं ना, होता क्या ना वो कड़वे निकलते हैं कई बार। तो कुछ लोग क्या गलती करते हैं वो मैं आप सभी को बताने वाली हूँ। तो आज से ना जब भी आप खीरा कट करोगे बिल्कुल भी कड़वे नहीं निकलेंगे।
जैसे कई बार आ भी जाता है कड़वा तो आपको क्या करना पहले ऊपर से थोड़ा सा कट करना और कट करने के बाद इसको ना इतना घिसिए कि इसमें से जो ये वाइट वाइट सा निकल, तब तक ये निकलना बंद ना हो जाए, तब तक आप इसको करते रहिए और करते करते जब आप देखेंगे कि ये बिल्कुल बंद हो गया तो अपने खीरे को आप छील सकती हैं और जब इसको खाओगे ना तो आप यकीन मानिए फ्रेंड, बिल्कुल भी आपको ये कड़वा नहीं लगने वाला, बच्चे भी आप भी इनको बहुत शौक से खाएँगे। और ये जो इसके खीरे के वो जो गोल गोल हैं तो आप इनको अपने आँखों पर रखें। मतलब सोच सकते हो क्योंकि ये ना बहुत ज़्यादा ठंडक देते हैं, बहुत ज़्यादा राहत मिलती है इससे क्योंकि आजकल गर्मी बहुत ज़्यादा हो रही है। तो आप जब इसको करोगे ना तब आपको लगेगा कि ये बहुत ही ज़्यादा आराम दे रहा है, सच में ना ये बहुत ही ज़्यादा आरामदायक है। तो इसको आप फॉलो कर सकते हैं। तो देखा ना गैस मैंने खीरे को छील दिया है इस तरीके से, और आप चाहो तो इनके हाथों पे भी घिस सकते हो, ये उसके लिए भी बहुत ज़्यादा useful tips है फ्रेंड। तो देखिए मैंने इस खीरे को कट कर दिया है। तो ये देखिए ना, ये अपनी आँखों पे आप रख सकते हो, बहुत ही ज़्यादा ये ठंडक देते हैं। तो देखा ना गैस मैं आप सभी के लिए कितनी कितनी useful tips लाती रहती हूँ। और जो भी मेरे चैनल पर न्यू आते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जिससे कि कोई मैं न्यू वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। सब्सक्राइब एकदम फ्री है, कोई पैसा नहीं लगता, कोई चार्ज नहीं लगता। तो चलिए फ्रेंड, अगली टिप्स है मेरी पराठे को लेके। देखिए ना, आजकल इतनी ज़्यादा गर्मी हो रही है, जब भी पराठे वगैरह होते हैं ना फ्रेंड, तो होता क्या है कि वो हमारे पराठे ना मतलब ख़राब हो जाते हैं। अगर थोड़ी देर के लिए उन रख दो तो चिपके चिपके से हो जाते हैं, क्योंकि आजकल गर्मी है ना, अगर सुबह के बनाओ शाम तक रखो तो ये बिल्कुल ख़राब हो जाएंगे। तो अगर आप मेरी तरीके से रखोगे तो ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। आपको कहना क्या है, तो आपको सबसे पहले सिल्वर पेपर ले लेना है, जो हमारे ईजिली किचन में मिल जाता है फॉइल पेपर, और इसको लेके आप इसमें ना इनको लपेट लीजिए। ये देखिए इस तरीके, जिस तरीके से मैं रख रही हूँ। और ऐसा करने से आप देखेंगी ना कि बिल्कुल भी आपके ये पराठे हैं ना ऐसे के ऐसे ही रहेंगे, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। तो इनको ना आप फ्रिज में रख दीजिए, फ्रीजर में नहीं, फ्रिज में रखना है। और रखे जब आपका मन हो तब आप खा सकते हो। और ठंडे ठंडे ना बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं, क्योंकि गर्मी है, गर्मी में ना कोई गर्म चीज़ इतना खाने का मन नहीं करता है जितना ठंडा खाने का मन करता है। तो आप ना इसको जब फॉलो करेंगे तब आपको ना बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो चलिए फ्रेंड, अभी चल रहे हैं हम अगली टिप्स की तरफ। अगली टिप्स है फ्रेंड मेरी पूड़ियों को लेके। होता क्या जब भी जैसे कि हम पूड़ियाँ खाना पसंद करते हैं और किसी किसी को बाद में खाना होता है या अभी नहीं हम बाद में खाएंगे, और बार बार ना गर्मी में किचन में जाने का आलस बहुत ज़्यादा लगता है कि अरे छोड़ो क्या जाएँ। तो वो आपको क्या करना, जब भी आप पूड़ी बना रहे हो तो आपको ना पूड़ी बेल के और एक टिफ़िन में रख लो, और टिफ़िन में रख के उनको ना मतलब फ्रिज में रख दो। फ्रिज में रख के जब उनका खाने का मन हो और साथ के साथ आप इनको फ्राई करके दे सकते हो। और बिल्कुल ये कुछ भी इसमें टेस्ट नहीं बदलेगा, जैसा मतलब आप पूड़ी बनाते हो बिल्कुल वैसा का वैसा ही बनेगा, बिल्कुल भी कोई चेंज नहीं होगा, एकदम फूली फूली पूड़ी बनेगी। तो जब इस टिप्स को आप फॉलो करेंगे आप खुद देखेंगे कि ये कितनी अच्छी टिप्स है। तो ये देखिए इस तरीके से मैं सारी की सारी पूड़ी सेक लूँगी।
ये देखिए, अब ये बिल्कुल भी नहीं ऐसे हो रहा है कि फूल नहीं रही है या कोई दिक्कत हो रहा है। तो देखिए फ्रेंड, मैं आपको दिखाती हूँ सारी की सारी पूड़ी कितने अच्छे से ये बन के तैयार हो गई हैं। तो चलिए अभी चल रहे हैं हम अगली टिप्स। अगली टिप्स है फ्रेंड हमारी भिंडियों को लेके। देखिए ना, भिंडी लेके आते हैं ना, वो इधर से उधर हो जाती हैं, उन्हें काटने में भी थोड़ा सा वो लगता है। तो अगर आप इस तरीके से उनको कट करोगे कि इकट्ठा करके उसमें रबड़ लगा लीजिए और रबड़ लगा के और इनका ये जो आगे पीछे से आप आसानी से कट कर सकते हैं और धो के ना ये ज़्यादा टाइम बिल्कुल भी नहीं लेंगी फ्रेंड, ये बहुत ही जल्दी कट जाती हैं। तो देखिए ना, मैं इनको इस तरीके से रखी हुई हूँ, जब मेरा बनाने का मन होगा तो तब मैं इनको बना लूँगी। और आप देख सकते हो कि ये कितनी ज़्यादा अच्छी लग रही हैं और कितना ज़्यादा अच्छा लुक लग रहा है देखने में। मुझे तो ना ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी लग रही थी। तो जब भी मेरे घर में भिंडी वगैरह आती हैं या कुछ ऐसा होता है तो मैं ना उनको इस तरीके से रख देती हूँ। तो चलिए अभी हम चल रहे हैं अगली टिप्स की तरफ। अगली टिप्स है फ्रेंड हमारी रिमोट को लेके। जब भी देखिए ना ये कितना गंदा हो रखा है, बच्चे हाथ लगा देते हैं या फिर कई बार हमारा भी हाथ ऐसे होता है कि कुछ काम कर रहे हो, टीवी चला रहे हैं, तो ना वो ना क्या होता है, गंदा हो जाता है। अगर आप मेरे तरीके से इसको रिमोट को साफ़ करोगे ना, यकीन मानिए ये बहुत ही अच्छे से साफ़ हो जाएगा। और इसमें हमें पानी का यूज बिल्कुल भी नहीं करना है और सिर्फ और सिर्फ हमें इसमें कॉलगेट चाहिए। तो आप एक बार इसको फॉलो करें तभी आपको पता चलेगा। तो देखिए फ्रेंड, मैंने ये कॉलगेट लिए और यहाँ पर इस पर ना मैं कॉलगेट लगा दूँगी थोड़ा सा। और कॉलगेट लगाने के बाद जो हमारा ब्रश होता है उसकी हेल्प से आप चारों तरफ इसको फैला दीजिए, जिससे कि हमारी सारी गंदगी होगी ना वो फूल जाएगी। ये देखिए पानी से क्या होगा फ्रेंड, ये ख़राब हो सकता है। तो देखिए फ्रेंड, मैं चारों तरफ से इसको मतलब कॉलगेट को फैला लूँगी और उसके बाद एक कपड़ा लेके आऊँगी और कपड़े से इसको अच्छे से पूछ देना। और पूछने के बाद आप देखेंगे कि एकदम ये बहुत अच्छा क्लीन हो जाएगा। तो ये टिप्स आप मेरे फॉलो करेंगे तब आपको पता चलेगा कि हाँ ये कितनी अच्छी टिप्स है। तो देखिए फ्रेंड, मैं इस तरीके से इसको पूछ दूँगी। तो देखा ना गाइस, कितना अच्छा टिप्स और हैक्स मैं आप सभी के साथ शेयर करती रहती हूँ। और जो मेरे को इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया, इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं Babita Neeraj Vlog के नाम से, वहाँ भी मैं एक्टिव रहती हूँ। और जो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि कोई मैं न्यू वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। तो देखिए फ्रेंड, मैंने इस तरीके से इस रिमोट को अपने को साफ़ कर दिया है। तो उम्मीद करूँगी कि आज की ये टिप्स और ट्रिक आपको पसंद आई होंगी। तो फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you for watching. प्यार और सपोर्ट बनाए रखें, देखते रहिए Babita Neeraj.